अयोध्या राम मंदिर के पुजारी, मुख्य पुजारी मोहित पांडे के बारे में आप क्या जानते हैं? आइए आज हम हम आपको उनसे अवगत कराते हैं। अयोध्या राम मंदिर गर्भ की प्राण प्रतिष्ठा बाईस जनवरी दो हज़ार चौबीस को होगी। मंदिर में मुख्य पुजारी के रूप में मोहित पांडे को चुना गया है। जानते हैं इन्हें क्यों चुना गया है और रामलला का सेवक मोहित पांडे का चयन अयोध्या में भव्य राम मंदिर के लिए पुजारियों में हुआ है। इसमें तीन हज़ार उम्मीदवारों का आवेदन किया। चयन प्रक्रिया में पुजारियों के मापदंड के निर्धारित किए गए, जिससे सभी को गुजरना पड़ा। इस प्रक्रिया में 200 आवेदक पुजारी साक्षात्कार तक पहुँचे, जिसमें 50 पुजारियों को के रूप में चुना गया। इन्हीं 50 पुजारियों में मोहित पांडे का भी नाम शामिल है, जो इन दिनों खूब चर्चा में है। रामलला के सेवक के रूप में चुने गए मोहित पांडे वर्तमान में तिरुपति देवस्थल द्वारा संचालित टी डी टी वेंकटेश्वर विश्वविद्यालय में एम एम ए आचार्य पाठ्यक्रम कर रहे हैं। ये उत्तर प्रदेश सीतापुर में रहने वाले हैं। प्रथम श्रेणी सम्मान के साथ स्नातक पूरा होने पर इन्हें आचार्य पाठ्यक्रम में दाखिला लिया, मिला है। इसी के साथ ये पढ़ाई भी कर रहे हैं, वेद विभाग में पढ़ाई भी कर रहे हैं। बताया जा रहा है मोहित पांडे की नियुक्ति अयोध्या रामलला के मंदिर में सामवेद में लिंग आचार्य के लिए हुई है। नियुक्ति से पहले मोहित पांडे छः महीने के प्रशिक्षण अवधि से भी गुजर चुके हैं, जिसमें कि वह सकुशल पास हो चुके हैं। यही नहीं, अयोध्या में अयोध्या में राम मंदिर में होने वाली पूजा के लिए मुख्य पुजारी का चयन भी के रूप में मोहित पांडे को ही चुना गया। रामलला की पूजा के लिए नियुक्त किए गए पुजारियों में से कुछ मापदंड निर्धारित किए गए थे। रामानंद परंपरा विद्वान होना जरूरी है। साथ ही जो पंडित राम मंदिर में पूजा करेंगे उन्हें वेद शास्त्र और संस्कृति आदि की विशेषता होनी ज़रूरी है। इन सभी मापदंडों में मोहित पांडे उत्तीर्ण हुए। आइए जानते हैं मोहित पांडे बहुत ही सशक्त पुजारी के रूप में सामने आए हैं। और यही नहीं, चौदह सालों से जो पुजारी चयन पूजा पाठ कर रहे थे उन्होंने ही मोहित पांडे का नाम सामने लाया है। इसी के साथ आपको ये हमारा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। ऐसे ही और रोचक वीडियो के लिए हमें सब्सक्राइब चैनल को शेयर ज़रूर करें और इसी के साथ ऐसे ही रोचक वीडियो हम आपके लिए लाते रहेंगे। Thank you so much. आपको हमारा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं।